योगी आदित्यनाथ हैं, उनका क्या है केतु पर शनि की दशा चल रही है, जिस वजह से क्या है कि उनका कई बार वो विवादों में भी आ जाते हैं उनकी आक्रामक बोली के कारण।
तो उन्हें शायद ऐसा लग रहा है कि हमारी सरकार बनी है, लेकिन बीजेपी ज़बरदस्ती से अपनी सरकार बनाना चाह रही है।
सीट जो पिछले बार जो पिछले 2017 में जो बीजेपी लाई थी सीट 300 प्लस लाई थी, कहीं ना कहीं उस पर थोड़ा गिरावट नजर आएगा।
हर पार्टी पूरी तरीके से तो वही है कि अपनी जनता को पूरी तरीके से खुश नहीं कर सकती।
सैंतीस बार ऐसा हुआ है कि exit poll की बिल्कुल विपरीत नतीजे आए हैं।
नमस्कार, मैं हूं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9news. तमाम तरीके के exit poll आप लोग देख चुके हैं। पांच राज्यों में किस पार्टी की कहां तक बढ़त हो रही है ये भी आप सबने देख लिया है। लेकिन आज जर्नलिस्ट को लेकर जो है उनके क्या ओपिनियन है, वो किस तरह का exit polls दे रहे हैं, वो किस तरह के भविष्यवाणी कर रहे हैं, ये जानना बेहद ज़रूरी है। क्योंकि जितने भी जर्नलिस्ट और पत्रकार हैं वो ग्राउंड पे रहते हैं, खबरों को परखते हैं, उसकी तफ्तीश से जो है उसका एनालिसिस करते हैं, तो बखूबी वो जानते हैं एक जानकार से ज़्यादा कि वाकई में किस पांच राज्यों में सरकार किसकी बन रही है। इसलिए SPN9news जो है सिर्फ पत्रकारों के लिए स्पेशल exit poll निकाल रहा है कि वाकई में इस पांच राज्यों में जीत किसकी हो रही है। जो टीवी चैनल में, मीडिया चैनल में जो दिखाया जा रहा है कि यूपी में बीजेपी आगे है, तो फिर पंजाब में आम आदमी पार्टी, तो उत्तराखंड में कांग्रेस, तो आखिर इसकी हकीकत और सच्चाई क्या है, इसी चीज़ को तलाशेंगे हम लोग। आज टटोलने की कोशिश करेंगे कि किस राज्य में कौन सी पार्टी आगे है, और साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि क्या कल वाकई में 10 मार्च को यूपी में, पंजाब में या फिर उत्तराखंड में जीत की होली कौन पार्टी खेलेगा, इसको भी आज हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। क्योंकि मुश्किल से 24 से 30 घंटे बच गए हैं नतीजे आने में। कल शाम तक तस्वीरें साफ हो जाएंगी कि इन पांच राज्यों में सरकार किसकी बन रही है, कौन किस पर भारी पड़ा, इस मुकाबले में पांच राज्यों की जंग में जीत किसकी हुई है, ये एक बड़ा सवाल होगा। था आज SPN9news की जो पूरी टीम है इन तमाम पत्रकारों से यही जानने की कोशिश करेंगे, इससे यही एनालिसिस करेंगे कि पांच राज्यों में जीत किसकी हो रही है। ये हमारा जो डेस्क आप देख रहे हैं ये स्पिरिचुअल का है, यहाँ से स्पिरिचुअल की तमाम खबरें जाती हैं। रीना मैम है यहाँ पे, मैम आपका बहुत बहुत स्वागत है। पांच राज्यों को लेकर हर चैनलों पे exit poll निकले हैं। आज हम लोग जर्नलिस्ट से खास करके जाने, आप भविष्यवाणी भी बाखूबी अच्छा कर पाएंगे, मुझे पता है कि कोई स्पिरिचुअल कर रही है। किसका जीत हो रहा है यूपी में अगर बतौर बात किया जाए?
यूपी में बीजेपी का पक्ष मुझे ज़्यादा भारी दिखाई दे रहा है, क्योंकि जो आ, उनके योगी आदित्यनाथ हैं उनका क्या है केतु पर शनि की दशा चल रही है, जिस वजह से क्या है कि उनका कई बार वो विवादों में भी आ जाते हैं उनकी आक्रामक बोली के कारण, और उनकी कुंडली में क्या है कि राजयोग भी है, जिस कारण से वो इस बार भी मुख्यमंत्री का चुनाव जीत सकते हैं।
मतलब भगवा कलर जो है खेलने वाला है इस बार।
बिल्कुल ज़रूर।
जीत का होली कौन खेलेगा?
भगवा कलर, मतलब कि भाजपा भाजपा।
भगवा कलर, कितनी सीटें ला रही है? 200, 200, 250 कितनी?
200 से 250 के बीच में उनकी होने वाली।
बीच में आएगी, यानी पूर्ण बहुमत मिलेगा। तो सबसे पहली जो भविष्यवाणी है वो बीजेपी के पक्ष में गया है और इसका सबसे बड़ा वजह यही है कि जिस तरह से योगी जी के कामकाज रहे हैं, उनकी रिपोर्ट कार्ड रहे हैं और जिस तरह से इन पाँच सालों में उनके सबसे बड़े जो दावे रहे हैं वो यही था कि किसी भी सूरत में जो है उन्होंने कहा कि हमने दंगा नहीं होने दिया है। ये जो हमारा है वो एडिटिंग एडिटिंग का जो है एरिया है, ये तमाम चीज़ें, ये हमारे आमिर सर है। सर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
पाँच राज्यों में exit poll को लेकर जो है तहलका मचा हुआ है। यूपी में कोई कह रहा है आपकी बार योगी सरकार, भगवा कलर खिला, अभी रीना मैम ने बाखूबी बताया। आपको क्या लग रहा है कि यूपी में किसका किस्मत चमकने वाला है?
नहीं, जहाँ तक सारे चैनलों की exit poll की बात करें तो जाहिर सी बात है बीजेपी पूर्ण बहुमत से अपनी सरकार दोबारा से बना रही है यूपी में। लेकिन जहाँ तक सपा की बात है, अखिलेश यादव ने भी अपना पूरा हंड्रेड परसेंट दिया अपनी सरकार बनाने में। और लेकिन हाँ, अभी भी अखिलेश यादव की पूरी उम्मीद है कि शायद हमारी सरकार बन सकती है, क्योंकि कल जिस तरह से उन्होंने ईवीएम के ऊपर सवाल उठाए, उन्हें शायद ऐसा लग रहा है कि हमारी सरकार बनी है, लेकिन बीजेपी ज़बरदस्ती से अपनी सरकार बनाना चाह रही है।
हाँ हाँ बिल्कुल
तो इन सब चीज़ों में भी कश्मकश है, कल जो भी होगा।
चाह रही है, मतलब इतना रास्ता आसान नहीं है, मुकाबले की टक्कर अभी भी है। भले ही exit poll जो दिखा रहे हैं उस पर भी लोगों को पूरी तरह से भरोसा नहीं है। इसीलिए आमिर ने साफ शब्दों में ये कहा है कि ये जो धांधली के आरोप लग रहे हैं, खास करके ईवीएम को लेकर, कल आठ बजे आए वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और साफ शब्दों में कहते हैं कि बीजेपी जो है वो बेईमानी से ही जीत सकती है। और ये सिर्फ विपक्ष ही नहीं, भारतीय भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत ने भी कहा था। तो आरोपों को आरोपों का जो है वो बौछार है कहीं ना कहीं, और बीजेपी इसका मुकाबला कर भी रही है। बहरहाल तो अभी तक हम लोगों ने देखा यही है कि जो खास करके बीजेपी जिस तरह से तैयारियां की है उस रेस में आगे चल रहे हैं। ये हमारे निखिल सर हैं, हमेशा हमारा साथ देते हैं, लाइव में भी बैठते हैं, डिबेट में भी बैठते हैं, और आज काम ज़्यादा है इसलिए ये यहीं पे मिल रहे हैं। सर आपका बहुत बहुत स्वागत है निखिल सर।
जी शुक्रिया।
हम लोग exit poll को लेकर कर रहे हैं, SPN9news एक मेघा जो है इस, इस exit poll निकाला है। आपको क्या लगता है यूपी में जिस तरह से आप कहते रहे हैं, बतौर बताते रहे हैं कि कानून व्यवस्था में अच्छा काम हुआ है, इन चीज़ों को देखते हुए अब की बार किसकी सरकार यूपी में?
देखिए यहाँ पे कहीं ना कहीं इस बार भी बीजेपी की सरकार आने वाली है, लेकिन जहाँ तक सीट जो पिछले बार जो पिछले 2017 में जो बीजेपी लाई थी सीट 300 प्लस लाई थी, कहीं ना कहीं उस पर थोड़ा गिरावट नजर आएगा, लेकिन सरकार यहाँ पे बीजेपी की ही नज़र हम लोग को आने वाली है, क्योंकि यहाँ पे टक्कर इस बार सपा का भी हुआ था, जहाँ सपा पिछले बार साठ पैंसठ सीटों में सिमट गई थी, इस बार कहीं ना कहीं डेढ़ सौ पार जाने वाली है और बीजेपी तीन सौ से जो पिछले बार तीन सौ प्लस लाई थी, इस बार कहीं ना कहीं ढाई सौ पे आने वाली है, लेकिन सरकार तो बीजेपी की ही बनने वाली है।
लेकिन आंकड़ा गिरने का वजह क्या होगा?
देखिए आंकड़ा गिरने का वजह यहाँ पे तीन चार वजह है। यहाँ पे जो यूपी के जो चार जो ऐसे अहम मुद्दे इस बार जो रहे, जो बीजेपी के विपक्ष में रहे, हाथरस आप ले लीजिए, लखीमपुर ले लीजिए, किसान आंदोलन ले लीजिए, या सी ए एन आर सी का ले लीजिए, जो दंगा हुआ था। तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं बीजेपी का जो सीट सीट जो है वो कहीं ना खास करके पश्चिमी उत्तर प्रदेश में इसका गिरावट ज़्यादा नज़र आया है।
नजर आया। लेकिन निखिल सर के बातों से एक चीज़ मुझे मुझे याद आ गया। रीना मैम, मैं आपसे फिर से पूछना चाहूँगा कि एक इतिहास रहा है, मतलब ऐसा कहा जाता है, लोग विश्वास भी करते हैं कि जो नोएडा में आ जाता है, जो भी नेता आ जाते हैं नोएडा की दहलीज पे आ जाते हैं, दोबारा वो जो है जीतते नहीं हैं। तो सीएम योगी क्या इतिहास बदल देंगे? एक दूसरी बात ये भी इतिहास रहा है कि यूपी में दोबारा सरकार किसी की बहुत मुश्किल से बनी है, ऐसा होता नहीं रहा तीन दशकों से। क्या लगता है कि इतिहास इस बार बदलने वाला है वाकई में?
बिल्कुल बदलने वाला है और बीजेपी ही जीतेगी।
बीजेपी ही जीतेगी, यानी कि अभी मृत्युंजय से भी बताऊंगा मैं आपको कि इसके पीछे इतिहास क्या रहा है। तो रीना भी ने साफ शब्दों में कहा है कि इस बार इतिहास बदल जाएगा। ये जो भविष्यवाणी है जो लोग करते हैं, जो मानते हैं, वो भी इस बार टूटने वाला है, यानी योगी जी की ही सरकार आ रही है। आइए आपको कुछ इस सेशन ये जो हमारा है, इस साइड में ज़्यादातर लड़कियाँ ही रहती हैं, इधर entertainment का डिपार्टमेंट है हमारा, इधर आप बातचीत करते हैं। ये साक्षी मैम है। मैम बहुत बहुत स्वागत है आपका। entertainment की दुनिया में भी अभी मुझे लग रहा है कि लोग अभी फोकस जो है पांच राज्यों के नतीजों पे ही होगा कि किसकी जीत किसकी हार होगी, उसके बाद ही फिर आगे का सफ़र होगा। जया बच्चन भी मैदान में आती हैं, तमाम लोग आते हैं, कहते हैं कि यूपी के हम बहुत बड़ी बहू हैं। कल लेकिन यूपी का राजा कौन बन रहा है?
यूपी का राजा तो सीधे साफ तौर पर बीजेपी ही बनेगी और योगी आदित्यनाथ फिर से अपना जो भगवा रंग है वो बिखेरेंगे। और इस बार तो सबसे अच्छी चीज़ ये कि होली पर ये रंग आने वाला है, बहुत अच्छी तरीके से आएगा, तो कल रिजल्ट सबके सामने आएगा और खुशियों वाली होली होगी।
हम्म हम्म खुशियों वाली होली होगी। ये खुशी का वजह क्या दिया जाए आपके प्रिडिक्शन के हिसाब से? बीजेपी का अगर आ, मतलब मुख्य मोटा मोटी कहा जाए तो उसके लिए क्या ऐसा मुद्दा रहा जिसकी वजह से उनको जीत मिल रहा है?
मुद्दे बहुत सारे हैं और अ, क्या क्या होता है, कई गलतियां देखिए हर पार्टी से होती हैं, बहुत सारी चीज़ें।
हम्म
अब हर पार्टी पूरी तरीके से तो अ, वही है कि अपनी जनता को पूरी तरीके से खुश नहीं कर सकती, पर क्या होता है कि जो भी हमारी दिक्कतें हैं उनको सुलझाना, हमें जिस चीज़ की ज़रूरत है एज अ स्टूडेंट, हमें जिस पढ़ाई की ज़रूरत है, कहीं जाना है, उस सब चीज़ों में हमें उनसे फ़ायदा मिला है।
हम्म हम्म
तो ये वजह एक बहुत बड़ी है कि हम चाहते हैं कि फिर से बीजेपी आए।
लेकिन ये विपक्ष वाले जो कहते हैं कि यूपी को बर्बाद कर दिया गया, मुख्यमंत्री ने जो है सिर्फ ज़्यादातर उन लोगों पे ध्यान दिया जो पैसे वाले लोग हैं, तो इस आरोपों को किस तरह से देख रही हैं आप?
देखिए आप जनता से पूछे ना ये बात, विपक्ष थोड़ी बताएगी, बात तो जनता बताएगी ना कि अ, उनको कहाँ दिक्कत हो रही है।
हाँ।
कि
जनता से मैंने जब पूछा, मैं ग्राउंड पे जब था तो कह रहे हैं कि राशन से मेरा पेट थोड़ी ना भर जाएगा, राम मंदिर से थोड़ी ना हमारी ज़िंदगी चलेंगी, स्कूल खुलवा दे, अस्पताल बनवा दे, ये चीज़ क्यों नहीं करवा रहे योगी जी?
देखिए एकदम से तो ना क्या होता है कि मांग बहुत ही ज़्यादा हो जाती है कि अब वो एक ही बार में सब चीज़ें कर दे।
हाँ। तो यानी लोगों की मांग ज़्यादा हो जाता है, मैनिफेस्टो लिखते समय ये सोचते नहीं कि क्यों लिख रहे हैं, इतनी मांगे कि दो लाख नौकरियां दे देंगे, ये सब चीज़ भी तो सोचना चाहिए।
आप नहीं नहीं नहीं, देखिए टाइम भी तो चाहिए होता है ना।
हाँ
अब ऐसे थोड़ी है कि वो एक दिन में इतनी सारी चीज़ें आपको लाकर दे देंगे, थोड़ा समय लगता है और धीरे-धीरे इन्होंने काम किया भी है। अगर काम नहीं करते तो
आपके हिसाब से कौन सा काम हुआ बताइए?
देखिए चाहे हमारी छात्रों की पढ़ाई को लेकर हो, चाहे गैस सिलेंडर को लेकर हो अ, या उन्होंने कुछ फ्री हमें
हम्म तो गैस सिलेंडर को लेकर लोग कहते हैं चार सौ वाला आज हज़ार में मिल रहा है।
जी?
गैस सिलेंडर की जहाँ तक बात है, वो कह रहे हैं कि सब्सिडी तो मिल नहीं रहा, चार सौ में पहले मिलता था, आज हज़ार में मिल रहा है।
देखिए, ऐसे तो क्या कहते हैं, चीज़ें तो बहुत सारी प्रोवाइड की गई हैं और दिक्कतें तो सबकी कोई ना कोई आई है किसी ना किसी चीज़ को लेकर के इसमें ये हो रहा है, इसमें ये बढ़ोतरी हो रही है, इसमें ये बढ़ा दिया।
हाँ हाँ हाँ।
अगर अकाउंट में सरकार ने पैसा दिया है तो इतना
नहीं, एक चीज़ आप बताइए जो अच्छा हो रहा है, बस बात खत्म। एक चीज़ बताइए जो योगी राज में अच्छा हुआ हो।
देखिए, अच्छा हुआ है तभी हम उनको जा रहे हैं।
नहीं, क्या अच्छा क्या हुआ ये बताइए।
ब बहुत सारी चीज़ें अच्छी हुई हैं।
हाँ एक चीज़ बताइए तो सही आप।
सबसे पहले तो मैं सबसे पहले तो मैं राम मंदिर की बात करूँगी, उसमें भी बीजेपी का कहीं न कहीं कहीं न कहीं बीजेपी का बहुत बड़ा हाथ था उसमें।
रा, राम मंदिर सर सुप्रीम कोर्ट ने बनाया, आप भी बात कर रही हैं। हाँ। बीजेपी का क्या हाथ है ये बताइए। अच्छा मतलब सुप्रीम कोर्ट से मिलके बनवाए, ये कह रही हैं आप?
देखिए नहीं, अगर पहले अ, राम मंदिर पहले ही बन जाता, पहले ही हो जाता, तो शायद हम और किसी सरकार को उस वक़्त।
हाँ। आपका सवाल ना राहुल सर से लेता हूँ, वो बाखूबी बताएँगे कि राम मंदिर किसने बनवाया। यहाँ पे तृप्ति मैम हमारी, इनसे बातचीत करते हैं कि यूपी में जो है खास करके जो exit poll लेकर जिसको हम लोग चर्चा कर रहे हैं, भविष्यवाणी कर रहे हैं कि कल 10 मार्च को जो है किसका ताज सजने वाला है, लखनऊ का नवाब कौन होने वाला है। तो मैं थोड़ा सा चेयर साइड कर देता हूँ उसके बाद। बहुत बहुत स्वागत है मैम, कैसी हैं?
बिल्कुल शुक्रिया, मैं बिल्कुल सही हूँ।
कल कौन जो है होल जीत का होली खेलने वाला 10 मार्च को, क्या है आपका प्रिडिक्शन?
देखिए, प्रेडिक्शन की बात की जाए तो अभी तक मैंने देखा है कि सैंतीस बार ऐसा हुआ है कि exit poll की बिल्कुल विपरीत नतीजे आए हैं। तो मैं exit poll को बिल्कुल निश्चित तौर पर ये नहीं कहूंगी कि बीजेपी ही जीत रही है, क्योंकि exit poll जरूर कह रही है कि बहुमत की सरकार भाजपा बनाएगी, लेकिन जिस तरह से सत्ता समाजवादी पार्टी ने टक्कर दिया है, सौ के आसपास भी खड़े रहना कम नहीं है। क्योंकि देखिए, पांच साल मौका मिला बीजेपी को, इसके बावजूद जनता सवाल करती, किसान आंदोलन का मुद्दा था जिसके कारण स्थिति विपरीत हो सकती थी बताया जा रहा था, और जो हिजाब मामले की बात करेंगे इसे लेकर बीजेपी की बहुत ज्यादा निंदा की गई है। इसलिए मैं कहना चाहूंगी क्योंकि सैंतीस बार exit poll का नतीजा विपरीत निकला है, इसलिए मुझे खुद भी इंतजार है देखने का कि वाकई में भारतीय जनता पार्टी को लेकर जो exit poll कह रही है कि बहुमत की सरकार बनाएगी, ये ही सही होता है या फिर विपरीत समाजवादी पार्टी को मौका मिलेगा, क्योंकि समाजवादी पार्टी ने भी बहुत मेहनत की है।
मतलब आप तो उस exit poll पे बता रही हैं जो मीडिया चैनल चला रहा है, लेकिन आज हम ये निकाल रहे हैं कि जर्नलिस्ट का जो exit poll है वो क्या है, तो आपके हिसाब से प्रिडिक्शन क्या है, आपका जो भविष्यवाणी वो क्या है?
बिल्कुल। देखिए, मैं आ, मैं तो कहना चाहूंगी इसलिए क्योंकि भाजपा ही जीत सकती है, इसलिए कहना चाहूंगी। लेकिन पांच साल पहले की जो स्थिति थी, अगर उस स्थिति को देखा जाए तो उस तरह से बहुमत शायद ना मिले जिस तरह से पांच साल पहले मिली थी, क्योंकि इस बार देखिए जनता बिखरी हुई नजर आई है, जनता बढ़ती हुई नजर आई है। इसके कई मुद्दे थे जिसके कारण जनता बढ़ती हुई नजर आई है और समाजवादी पार्टी को लेकर भी जनता ने काफी ज्यादा मौका देने की कोशिश की है।
कोशिश की है, यानी तृप्ति मैम का ये कहना है कि जीतेगी तो बीजेपी ही, लेकिन आंकड़ों का फर्क पड़ेगा। 2017 में जिस तरह से बहुमत आए थे वो नहीं देखने को मिलेगा। मेघा मैम मेरे पास यहाँ पे मौजूद है, इनसे बातचीत करते हैं। क्या लग रहा है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का ऊपर मैंने देखा लिख रहा है, तमाम तरीके के नारे भी आए, बीजेपी ने बहुत कोशिशें की, क्या वाकई में जो exit poll में दिखाए जा रहे हैं, आप लोग पत्रकार हैं, बाखूबी चीज़ों को परखती हैं, क्या लग रहा है कि यूपी में या फिर तमाम राज्यों में भी बीजेपी की सरकार या कुछ exit poll बदल देगा पासा?
अ, देखिए exit poll तो 100% श्योर नहीं होता है। अगर यहाँ पे कहें तो मुझे लगता है गठबंधन की सरकार भी बन सकती है अगर बीजेपी को बहुमत
हाँ, कौन कहता है कि सिर्फ बीजेपी बीजेपी है, कहीं ना कहीं विपक्ष भी है।
जी और इस इलेक्शन में देखा गया है कि कैसे प्रियंका गांधी खुलकर सामने आई है, यूपी के लोगों के लिए बात किया है, उनके मैनिफेस्टो के बारे में मैंने बार बार बोला है कि बहुत स्ट्रांग है, तो कहीं ना कहीं जनता डिस्ट्रैक्ट हुई है, कहीं ना कहीं अब जनता अपने हक के बारे में लड़ने लगी है और जानने लगी कि हाँ ये चीज़ें ज़्यादा ज़रूरी है।
तो ये साक्षी मैम कह रही हैं कि बीजेपी गरीबों की सरकार है, हवाई चप्पल पहनने वाले को आज जो है हवाई जहाज पे घुमा रही है, ये कौन सी दुनिया में आ रहा है? देश आज तरक्की कर रहा है।
आ, जी जी नहीं, ऐसा नहीं बोल सकती कि कुछ नहीं किया है, लेकिन जिस स्पीड से उन्हें करना चाहिए था उस स्पीड से उन्होंने नहीं किया। कहीं ना कहीं इसमें कोरोना की भी ये है सिचुएशन आ गई थी और फिर किसान को लेकर भी हुआ है, तो कहीं ना कहीं इस सब वजह से बीजेपी पीछे हो गई है। नहीं तो अगर ये सारी चीज़ें नहीं होती तो कहीं ना कहीं बीजेपी बहुमत ज़रूर लाती।
तो आपका प्रेडिक्शन क्या है?
अ, मेरा प्रेडिक्शन शायद अ, कह सकते हैं गठबंधन की सरकार बन सकती है।
वाह, चलिए एक तरफ से जो है मिला है गठबंधन को सीटें। अब देखना यही होगा कि तमाम लोग तो कह रहे हैं कि बीजेपी की ही सरकार बनेगी, लेकिन देखना यही होगा कि वाकई में कल जो है जीत का होली कौन मनाता है। देखना ये भी होगा कि आज तमाम जर्नलिस्ट के जो, जो जितने भी जर्नलिस्ट हैं, चाहे वो रीना है, आमिर सर है, तमाम लोगों ने जो भी कहा है, क्या वाकई में इसकी बातें जो है जी वो कल के नतीजों पे क्या है साबित हो पाती हैं। राहुल सर यहाँ पे मौजूद हैं, राहुल सर से बात करते हैं। राहुल सर, हमने तमाम लोगों से बात किया है, entertainment वाले फील्ड से, एडिटर एडिटर वाले लोगों से भी, और हम लोग लगातार बात कर रहे हैं जो exit polls के नतीजे आ रहे हैं। कल वाकई में हम लोग के अपने खुद के आकलन के हिसाब से, जो हमारे रिपोर्टर्स ग्राउंड पर रहे हैं उसके हिसाब से क्या लगता है कल किसकी सरकार बन रही है पांच राज्यों में?
देखिए, इस बार विपक्ष मजबूत था और विपक्ष मजबूत रहेगा। विपक्ष की सरकार इस बार बन रही है, क्योंकि हमने पहले से सातवें चरण तक के मतदान की स्थितियों को देखा है। जिस तरह लोग अपने घरों से बाहर निकलकर मतदान करने निकले, चाहे महिलाओं की बात कर लें या पुरुषों की बात कर लें। देखिए, युवा बहुत बड़ा फैक्टर है। युवा जो कि बेरोजगारी के लिए लड़ रहा था, पूरे पांच साल लड़ा है वो योगी सरकार से। तो ऐसे में ये देखा जा रहा है कि इस बार विपक्ष मजबूत हुआ है और विपक्ष की सरकार बनती नजर आएगी। और ये वही exit poll हैं जो पश्चिम बंगाल में भी बीजेपी को जिता रहे थे, दिल्ली में भी बीजेपी को जिता रहे थे। ये वही exit poll हैं जो और राज्यों में इन्होंने बीजेपी की जीत का दावा किया था, लेकिन होता क्या है, नतीजे पूरे शून्य आते। तो ये exit poll आज जनता इन पर विश्वास नहीं कर रही, विपक्ष विश्वास नहीं कर रहा, क्योंकि सबको नतीजों पर विश्वास रहेगा।
हाँ, ये एक बड़ी बात राहुल सर बता रहे हैं कि जो exit poll के नतीजे आ रहे हैं उस पर विश्वास उतना ही करें जितना आप पश्चिम बंगाल के टाइम पे कर रहे थे, क्योंकि वहां पे भी ये तमाम मीडिया जो है exit polls में बीजेपी को ही बहुमत दिखा रहे थे, लेकिन उसकी कहानी तब खत्म हो गई जब नतीजे आ गए। मृत्युंजय हमारे साथ यहाँ पे मौजूद है। मैं मृत्युंजय एक सवाल आपसे ये लेना चाहूँगा कि आप सुबह में भी मुझे बता रहे थे कि आसिफ सर नोएडा की एक कहानी रही है, वो इतिहास, तो इतिहास इस बार बदल रहा है या फिर बरकरार रहेगा?
देखिए आसिफ जी, ये इतिहास तो खैर कल ही पता चल पाया, इतिहास बदल रहा है या फिर इतिहास बरकरार रहने वाला है। देखिए अगर नोएडा का नोएडा का हमेशा से ऐसा रहा है, जो भी मुख्यमंत्री नोएडा आया है उसकी सरकार दोबारा नहीं है, और अगर सरकार दोबारा आई, आई है तो वो शख्स मुख्यमंत्री नहीं बन पाया। अगर बीजेपी की सरकार आती है तो सवाल यह है कि बीजेपी की सरकार आने के बाद भी क्या योगी आदित्यनाथ को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा या मुख्यमंत्री चेंज होगा, इसमें भी शक है।
इसमें भी मतलब शक है, शक है, डाउट है, तमाम तरीके के सवाल है जिसका जवाब कल 10 मार्च को मिल जाएगा।
बिल्कुल
और सुबह से ही, सुबह 6 बजे से SPN9news live station लेकर आपके साथ मौजूद रहेगा। देखना यही होगा कि इन तमाम पत्रकारों के बात सुनने के बाद क्या वाकई में जीत का होली खेल पाएगी बीजेपी, एक बड़ा सवाल है और इसका जो जवाब है कल ही मिल जाएगा तमाम लोगों को। फिलहाल के इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहें SPN9news। नमस्कार।